तत्वों के रासायनिक प्रतीक, चिन्हों और आणविक सूत्रों के बारे में पढ़ने से पहले हमारे लिए परमाणु और अणुओं के बारे में फिर से समझना जरूरी है। कोई भी पदार्थ अणु और परमाणुओं से बना होता है। परमाणु पदार्थ का सबसे छोटा भाग होता है, तो फिर अणु क्या होता है? एक परमाणु या एक से अधिक परमाणु एक साथ मिलकर अणुओं का निर्माण करते हैं। कुछ अणु स्वतंत्र रूप से रहने में सक्षम नहीं होते हैं, इसी कारण उसी प्रकार के अन्य अणुओं के साथ वे संयोग करते हैं या किसी अन्य प्रकार के परमाणु के साथ संयोग कर अणुओं का निर्माण करते हैं। जब एक परमाणु एक अणु का निर्माण करते हैं तब उसे सरल मूलक कहते हैं, जैसे sodium, potassium, calcium, Na, K, Ca इत्यादि। जब दो परमाणु एक अणु का निर्माण करते हैं तब उसे द्विपरमाणु कहते हैं, जैसे ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, क्लोरीन इत्यादि। जब तीन या तीन से ज्यादा अणु मिलकर एक परमाणु का निर्माण करते हैं तब उसे बहुपरमाणु कहते हैं, जैसे फॉस्फोरस P4, sulphur S8 इत्यादि। चलिए अब हम तत्व क्या होता है और यौगिक क्या होते हैं इसके बारे में दोहराते हैं। तत्व में केवल एक प्रकार के ही परमाणु होते हैं, जैसे चांदी, सोना, सोडियम, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। इसका अर्थ है कि तत्वों के मामले में एक परमाणु एक अणु की निर्मित कर सकते हैं। इस कारण तत्व के छोटे कण परमाणु होते हैं। यौगिकों में एक से अधिक तत्वों के परमाणु होते हैं, जैसे H2O के अणु में दो हाइड्रोजन के परमाणु होते हैं और एक ऑक्सीजन का परमाणु होता है। इसी कारण यौगिक का सबसे छोटा कण हमेशा अणु होता है। रासायनिक चिन्ह आखिर होते क्या हैं? तत्वों को दर्शाने के लिए अनेक वैज्ञानिकों ने अनेक प्रकार के प्रयत्न किए। डेल्टन ने अनेक प्रकार के चिन्हों का उपयोग किया था। बर्जेलियस ने प्रथम अक्षर या प्रथम और दूसरा अक्षर या उन तत्वों के नाम में निहित कोई विशिष्ट अक्षर के इस्तेमाल की पद्धति प्रस्तावित की, जैसे एक हाइड्रोजन का चिन्ह। हाइड्रोजन एक द्विपरमाणु है, इसलिए उसका रेणु सूत्र H2 है। दो, ऑक्सीजन का चिन्ह O है। ऑक्सीजन द्विपरमाणु है, इसलिए उसका रेणु सूत्र O2 है। तीन, फॉस्फोरस का चिन्ह P है। फॉस्फोरस ये एक बहुपरमाणु है, इसलिए इसका रेणु सूत्र P4 है।